को में हारदिक स्वागत है कोस्मोस यूजीशी क्लासेज अब के लिए पड़े लेकिया था है निसुल को और बहतर क्लासेज सांदार सेशन जो हमारे रहते हैं हम अध्यन कर रहे थे बुगोल में हमने अध्यन किया था यूनिट नमबर जो आठ है यूजिसीनेट के लिए बुगोलिक चिंतन बुगोली चिंतन में हम हैं अध्यन कर चुके हैं युनानी बुगोलवेता रोमन बुगोलवेता हुए हैं उनका बुगोली की योगदान अंधकार यूग का अध्यन कर चुके हैं हमकी किस परकार अंधकार यूग आया था यूरोप में और है बुगोल है उसकी प्रगति किया था बुगोल को वापिस है अंदकार से दूर करने के लिए फिर पुनर जागरण काल आया था उसके हमने खोजी आतरी पड़ेते के सिवासको डिगामा कॉलंबस जैम्स कुक है इतैदी लोगों ने है नेक नेक शेत्रों में जाके है खोजे की और उनका बुगोल की वीव को पकुद की नीव किस ने रखी थी उन वह लिकार कर रहते लास्ट क्लासेज में हमने चर्चा कि तीति हमपोल के बारे में पिछी जो समझनी थे ने हम जो पल्क होई music इसमें अपने रिटर्ण पढ़ेते इससे पहले रिटर का जो भी गोल में योगदान है उसका जरम है उससे समंदित जो भी तत्ते हैं उनका अध्यन क्याता आज की जो क्लास रहेगी वो डेटिकेट रहेगी रिटर की विचारधारा क्योंकि किसी है वेक्ति को अगर समझना है तो उसकी सोच को समझना पढ़ेगा चिंतन सकती है उसको उसको समझना पढ़ेगा उसकी विचारधारा को अपन को है जो समझना पढ़ेगा तभी हम उस वेक्ति का जो है अध्यन कर पाएंगे उस वेक्ति को समझ पाएंगे तो आईए चर्चा करते हैं रिटर की विचारधारा की क्या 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 व वोगोलिक विचारदारा हमबोल से प्रभावित हुई मतलब पहला खतन क्या है कि रिटर की जो वोगोलिक विचारदारा थी वो हमबोल से प्रभावित हुई अब आपको पता है मैंने पहले आपकी पिक्चर करियर कर दी कि हमबोल से रिटर मिला था उसने है इसके गरंद के सब्सक्राइब था तो हम बोल से प्रबावित हुई विचारधारा इसकी तो उसकी विचारधारा को जनना आ जनना होगा उसलिए बता दी अगर किसी विचति को रापको जनना है तो उसकी विचारधारा को आपको जानना होगा जब तक आप उसकी विचारधारा नहीं समझ भाओगे उसके बार में आप संपूर्ण अद्यन नहीं कर सकते तो इसलिए है रेटर को जानना है तो उसकी विचारधारा है कौन-कौन सी विचारधार उसने प्रयोग की है विचारधारों में क्या-क्या रखाया उसको जाना है जो आउसेख है पहली जो विचारधार आती है रिटर की मानौ केंदरित विचारधारा जो पहली विचारधारा कौन सी आती है रिटर मो देगी मानौ केंदरित विचारधा आईए पढ़ते हैं मानो केंदरी त्विचातार क्या है अब आपको सिधा समझ में आ रहा है कि मानो केंदर में इस विचातार में मलब उसको केंदर में रखा गया फिर अदेन किया गया है तो यह मानो केंदरी त्विचातार इसके बारे में आपन संपूर्ण चर्चा करते है रिटर का बुगोल मानों केंदरी था रिटर ने जो भी बुगोल के समन्द में लिखाया बुगोल लिखाया वो क्या था मानों केंदरी था उसके अनुसार बुगोल का उद्दे से मानों केंदरी दर्ष्टी कोण से मतलब की बुगोल का उदेश से क्या होना चाहिए मानव केंदरी द्रष्टी कोण से पर्थवी तल का अध्यन करना मतलब की मानव को है बीच में रमद्दे में रखकर केंदर में रखकर फिर चंपूर पर्थवी तल का अपन जो अध्यन करते हैं एसे अपना जो है उद्देश्य होना से एसे अपनी विचार दाया होने चाहिए यह रिटर का मानना था थता उससे उसमें मानना उत्ता प्रकरती को अंतर संबंदित करना मतलब कि मानों को केंदर में रखना ये बात अलग है कि मानों को केंदर में रखके है जो है अपना धिन करेंगे लेकिन मानना और परकरति के बीच में पर्थवी मनुश्य के लिए बना उसका माना था कि पर्थवी जो भी मनुश्य के मतलब कि पर्थवी तो मनुश्य के लिए बनी और मनुश्य किस के लिए बना है पर्थवी के लिए बना है ऐसा रिटर का मानना था जिस प्रकार सरीर की रचना आत्मा के लिए हुई है मतलब सरीर है उसकी रचना आत्मा के लिए हुई है आत्मा जो चाहती है वो काम करवाने के लिए सरीर की रचना हुई है उसी प्रकार पर्त्वी का निर्मान भी मानव जाती के लिए हुआ है ये रिटर ने का आता कि जिस प्रकार एक जो शरीर है एक बोडी है उसके जो निर्मान रचना हुई है हाथ पेर है मुह है सीर है इत्यादी जो भी है एक बोडी के पार्ट्स है उनकी रचना हुई है एक है आत्मा के लिए कुछ में आत्मा निवास कर सके और वो है अपने कार इसके लिए एक सरीर की रजना हुई है तो ठीक उसी प्रकार जो परत्वी है प्रकरती है उसका निर्माण भी मानव के लिए हुआ है कि मानव है अपने जो काल केरिया कलाप कर सके वन्ना अगर प्रकरती नहीं होगी तो मानव केरिया कलाप करेगा कहां रहेगा कहां क्या है तो इस प्रकार है रेटर का माना था कि पर्थवी का निर्मान है जो है मानव जाती के लिए ही हुआ है पर्थवी मानव की शिक्षण भूमी है कि जो पर्थवी है वो मानव की क्या है को माना है next विचारदर अपना चर्चा करते हैं विकास वादी विचारदर अब जैसा कि नाम से वीधित है विकास वादी विचारदर मतलब कि विकास के लिए जो विचारदर काम में ली जाती है किसी विकास किसी भी चीज़ का हो सकता है विकास हो सकता है प्रकरती का विकास हो सकता है मानव का विकास हो सकता है आपके शरीर का विकास हो सकता है चेनल का विकास हो सकता है कि कि इस परकार पहले मदलब है छोटे इस तरपर और निम्न क्वालेटी के साथ में अध्यन करवाया जाता था डे बाइ डे ही समें सुधार होता जा रहा है, तो ये के विकास है, एक डव्लप्मेंट है ये, तो विकास वादी विचारदारक ये अपन चर्चा करेंगे, रिटर के विचार विकासवादी रही है कि रिटर के जो विचार है विकासवादी रही है विकास के पक्षितर रही है जिने समझ ले के लिए उनके समस्त लेखो और गरंतों का अध्यन करना जो है आउसिक है कि विकासवादी विचार रहे है रिटर के तो उनका अध्यन करने के लिए है उनके समस्त लेको और गरंतों का अध्यन करना पड़ेगा नेक्स्ट विचारदारा की चर्चा करते हैं अपन नियतिवादी अब नियतिवादी से अगर आपने पहले पढ़ा है वो गोल को तो नियतिवादी विचारक आपके सामने आए हैं तो आपको clear है अगर कोई चीज clear doubt है आपके तो कोई समस्ची कलासेज आपके लिए तत्पर हैं आपके हैर एक doubt को है clear करने के लिए यह जो session रखा गया है तो न नियतिवादी विचारदारक क्या होती है उसकी चरचा करेंगी तो नियतिवादी है इसे बोलते हैं परकुरुत ये है नियतिवादी परकर्तिवादी विचारदरा तो अपने बुगोल में तीन विचारदर हुई है शरो परतम आई थी नियतिवादी वो बोलते थे कि परकर्ति है शरो परी है परकर्ति की सामने मानों कुछ नहीं है मानों को जुखना पड़ता है जैसा परकर्ति चाती वे परकर सामने एक सही तो एक है। उसके विरोध में आती है दूसरी विचारताख। अब इसके विरोध में कई विचारक हुए है जैसे प्रांसिस्टी विचारक हुए हैं। उन्होंने क्या खा की है यह सा नहीं है आप है मानव को है सिमित कर रहे हो परकरती को बढ़ा चड़ा कर दिखा रहे हो जबकि यह सा नहीं है मानव है वो है सरोपरी है वो जेसा चाहे जहां चाहे जो भी चाहे वो है परकरती में बदलाव ला सकता है परकरती उसके सामने एक ह है उपहार सहुरूप है एक गिप्ट है कि वो उसको जैसा चाहे वैसा उपयोग कर सकता है ऐसा है संभववादी विचारद विचारद जारा के जो लोग है या भुगोलवेता हुए है उन्होंने काया विशेश तोर से फ्रांस से इसकी उत्पति विए अब दो विचारदर आ यूएस से था लेकिन ये आसे थे इनको निसकासित कर दिया गया जब मैं आपको गुरिफी टेलर पढ़ाऊंगा तो इसकी फिस्टरी पढ़ाऊंगा है आपको खहीं भी देखने को नहीं मिलेगी इनकी कहानी क्या थी किस परकार इसको वैसकरत कर दिया गया आपने जो है देश में इसको सरण लेनी पड़ी थी तो हम चर्चा करते हैं नौनिश्यवादी की कि एक तीसरी विचार दरा उबर कर आई दोनों के बीच में जो टक्राव उसको कम करने के लिए उन्होंने इस्पेस्ट कर दी कि ने तो मानव सरोपरी है ने परकरती सरोपरी है मतलब दोनो सरोपरी नहीं है दोनों का है अपनी जगह है समान अस्तित्व है दोनों समान है परकरती चाहे तो मानव पर प्रभाव डाल सकती है मानव चाहे तो परकरती पर है प्रभाव डाल सकता है उसको परिवर्तन कर सकता है तो दोनों ही मैतुपूर्ण है जीवन के लिए तो दोनो मानव लिभास करेंगे इस तीवकोर विचारा अब नाम से विदित होता कि तौ यही फरी कि मैंने जो आपको पिछ्छे classes करवाया था मैं करवाता हूँ तुलनात्मक रूप से अधिन और जो तुलनात्मक है रूप से अधिन होना भी आउसिक है comparison होना आउसिक है मैं पहली class से एक चीज बोलता है हूँ कि अगर दो चीज़ों के मतले comparison नहीं करोगे तो आप बहतर नहीं दे पाओगे बहतर अधिन नहीं कर पाओगे और थोट ऐसा विससे है इसमें अगर आप comparison नहीं करोगे दो चीज़ों के मतले तुलना नहीं करोगे तो आपकी इस्तती स्पेस्ट नहीं होगी आप युनानी पढ़ोगे तो रोमन बूल जाओगे रोमन पढ़ोगे तो अरब भूल जाओगे अरब पढ़ोगे तो रोमन बूल जाओगे आधुनिक बॉल पढ़ोगे तो अरब भूल जाओगे पुनर जागरन पढ़ोगे तो अंधगार यू भूल जाओगे तो comparison होना उसे के तब मैंने जब आपको है पढ़ाया था Humbold तब मैंने कहा दिया कि है मोर्ट तो नास्तिक था इस्वर में विश्वास नहीं रखता था जब कि दो रीटर महोदे में हैने वो इस्वरवादी थे आस्तिक थे उनका विश्वास तो यह इस्तति पहले मैंने आपकी इसर्वाधी विचारदारा प्रादेशी विचारदारा मैंने पड़ाय था हमबॉल्ट कि क्या होता है करंबद रूप से क्यूशन भी काफी बार पूछा गया है एक्जाम में कि करंबद रूप से विचारदा थी और रीटर कीति प्रादे सिखती तब मैंने वहाँ पे चर्चा कीती क्रंबद क्या होता है अब अगर हम को है भारत का अधिन करना है तो हम क्या किरेंगे भारत का संपून अधिन करेंगे उचाई तापमान है जो जलवायू है या है वहाँ पर जो है सम विष्ण जलवायू इस्तति और है परवत-पतार मेदान उसकी शंपूनों अध्यन करेंगे। दूसरी तरफ प्रादेश ही क्या होता है प्रादेश ही अगर हम भारत का अधिन करना है तो हम क्या करेंगे उसको अलग अलग पार्टों में डिवाइड कर लेंगे जैसे पश्चिमी घाट पूरी घाट को कर लिया फिर है प्राइदी भारत को कर लिया उत्तर का मेदान को कर प्रवती प्रदेश को कर लिए अब वहाँ पे हम अधिन करेंगे अब जैसे अपनिल एक है जो है प्रदेश लिया है के लिए दखन का प्राइदी भी पड़ा तो वहाँ परवत पठार फिर वहाँ पे कौन-कौन से नदिया है ताप मान जलवाई उसका संपूर अधिन जबकि करमबद में क्या होता है कि जो संपूर शेत्र है उसको हर एंगल से है जो है cop ले जाता है वही करमबद है कि करमबद रूप से हरा चीज़िजग का उसको पार्टों में डिव दधाउड नहीं किया जाता मतलık उसका विस्सदिलेशन नहीं किया जता है यह संसलेशन है जब कि प्रादेशिक में में प्रादेशिक पड़ती का परियोग करता है यह आपको ध्यान वैड़ रख लेना प्रादेशिक कुछ दरा तो आपकी है 99% पूछा जाती है एक ज्ञाम में हर बर इसका क्यूसम आता है माला तो अपको कि किस टाइप इसका कीशन पूछा जाता है उसने प्रादेशी का देन के लिए लांडर कुंडे सब्सक्ट को प्रियोग के तो प्रादेशी के देन जर्मन सब्द है तो अपन को थोड़ा ऐसे लग रहे हैं कि सरी कहा से आगे वर्ड्स है जो एड़ कुंडे हैं याद ही नहीं होते लेकिन आप इसको रिवाइज गरोगे आप भी क्लास ले रहे हो उसके बाद में हैं आप इनके नोट्स मनाओ नोट्स को रिवाइज गरो आप अपने हैं डाउट है जो आपको है समझ नहीं है दूबार से कर सकते हो अगर फिर भी आपको को डाउट होता तो आप हमारे comment box में comment भी कर सकते हो next session में उसकी जो हम चर्चा करेंगे और चर्चा करेंगे तो आपका solution वह आपको जो दिया जाएगा तो next विचारदारा इसकी है अनुभाविक अब अनुभाविक विचारदारा है तो आपको सिधानती नहीं इसमें अनुभाविक बानता है कि जाकर देखो और देखकर विश्वास करो कि कोई है चीज अधिनयोगी है या नहीं ऐसे विचारदारा चलती है कि जाकर आपको देखना है कि अधिन करने योगी कोई चीज है ऐसे नहीं कि इसने खाय दिया कानों सुने पर विश्वास नहीं करता बुगोल आँखो देखी पर विश्वास करता है आँखो देखने के बाद में भी जो एन्वेस्टन खोज करते हैं उन पर जो बुगोल विश्वास करता है अब जो है कानों सुन कि कोई भी चीज़ का अवलोकन करते हैं, तो उसको प्रमानित कर सकते हैं कि यह सत्य है, अर्थार्त उसके अनुसार बुगोल सुद अवलोकन का विसे है, कि बुगोल है उसको अवलोकन करना चाहिए, सुद अवलोकन का है जो विसे है, इस संदर में वह लिखता है कि यदि प पर्थवी तो वही शाड़े 23 डिग्री पर जुखी हुई है यह है आज सूर्य गरण चंद्र गरण चल ले थे अभी पांच जुलाई को जो है चंद्र गरण हुआ था उससे पहले की जून को सूर्य गरण हुआ था तो है आपको देखना होगा कापी सारे जो गोल के शुडे माया था अधिकतर भागों डग लिया और चारों तरफ की जो है एक जो है रिंग नुमा करती जो परत्वी से दिखाई दीती है मैं तो जो विदारती जो शीरेश विदारती थे उनको जानना था उसके बारे में उन्होंने उसका अध्यन किया लेकिन जो आलसी परवर्ती की जो स्टुदेंट्स आख से हमारे महान है नें परत्वी से अधिक से देख लिइंगा और लोकन करना पड़ेगा तब ही हम उसके बारे में जान पाएंगे हालांकि ये बात अलग है कि रीटर ने हैं से जाने कोशिस ने की मैंने पढ़ाया था अमबोल्ट है कोजी आत्री वेते रेटर आरामचेर वोल वेता हुए थे उन्हेंने किते अब भी ग्यान से है इतना जो नोलेज प्राप्त किया था लेकिन उनका मत यही था कि अगर किसी है को अपन को ज्यान प्राप्त करना है किसी के बारे में जाना है तो उससे समयन से पूच्छास करनी पड़ेगी कोई मादें बीच में जो है नहीं चलेगा नवीन वेगयनिक है बुगोल की विचाधारा मतलब की है बुगोल में है वेगयनिक तर समाप्त हो गई थी अंदगार यूग आया था पूनर जागरन काल में इतना विकास नहीं हो पाया था लेकिन आदूनी काल में है जो पुराने वेगयनिक ज्यान है उसको छोड़ कर एक नया वेगयनिक है वेगयनिकता के तरक सकती है वोगोल को परदान की गई यही है जो नवीन वेगयनिक विचारदारा इसे ही कहते हैं कि जो नए रूप से वेगयनिक तथे है जो है इकटे करके वोगोल में है समिलित करना मतलब बहुल को विग्यानिक्ता परदान करना नवीन रूप से जो पुरानिक है उसको छोड़ कर पुरानिक्ता है उसको त्यार कर नवीन रूप से है विग्यानिक्ता परदान करना बहुल को यही नवीन बहुल की विचारदर है नेक्स्ट है अपनी है अनेक्ता में एक्ता अनेक्ता में एक्ता की विजस्गातर जलवायू है कि जो प्रकृतिक शिमा से गिरावा य। उसकी उत्वादन श्यमता वहां की सब्वता से के वाहां के जनसेंग क्या वाहां के इतियास है वह है यही इस विचारधारा का है अर्थ है २ेक्स्ट है मानव सब्सक्राइब करना मुश्चिल है तो इस संद्र पे उसने विचारदार प्रस्तुत की है तो हमने एक बार दुबार देखते हैं आपने और आपको विचारदारों का पर्सन ऐसे नहीं आएगा कि मानों केंदरी तुछा धरा को समझाईगी जैसा कि आपको पता है अपनी एक्जाम में अब्जेक्टिव क्यूशन्स आने बुगोल से आने सारे अब्जेक्टिव आएंगे ताइम रहेगा तीन आवर का तो यहां पर अपनको थ्योरी नहीं लिखनी है थ्योरी बेरे पढ़ाने का मकसद ही था कि आपको चीज कलियर होनी चाहिए अपनको अब्जेक्टिव क्यूशन्स की चर्चा करनी है उन पर फोकस करना है तो आप चुकुशन इस टाइप से पूछा जाएगा कि इनमें से हैं हम वह इसकी रिटर की विशारणारा नहीं है ए रिटर के विचारणार तीन गलत देदी, एक सही देदी, एक गलत देदी, तो एक option को आपको क्लिक करना है, तो इस प्रकार से इसका आप विचारदारों का नाम नाम आपको ध्यान में रखना है, कौन-कौन सा नाम, मानव केंदरित विचारदार, विकासवादी विचारदार, नियतिवादी विचारदार, इस्वरवादी विचारदार, प्रादेशिक विचारदार, आनुभाविक विचारदार, नविन वेगैनिक भुगोल की विचारदार, अनेकता में एकता की विचारदार, और मानव पर लेकिन लेकिन आपको इतने बड़े श्मार्ट चुट्डि करनी है मैं जल्दी एक वीडियो आ सिलेबस से समंधित एक दो दिन में आये हो आपको मिल जाएगा वीडियो सिलेबस चर्चा की गई है उसमें और चर्चा की गई है तो दो concept के अधार पर कि smart study कैसे करें किस प्रकार को आप सको cover करना है और वो है वीडियो में तो माना यही है वेसे तो मेरा हैर एक है जो classes है दमाकेदार होती है आपको इतनी महत्पुर्ण जानकर कहीं से नहीं मिलेगी देख लेना आप कहीं से भी यूटूब को खंगा लेना books को देख लेना guides को देख लेना आपको इतनी knowledge और इतनी है गहेंता से है विस्तिर दूप से कोई नहीं पढ़ाएगा साथ में objective of equations कोई नहीं बताएगा चर्चा करेगा class के साथ में साथ में one into four formula कितना है प्रभावी रहा था वो काफी famous हुआ है काफी सारे student की पसंद है हूँ one into four two formula में पहले पढ़ाता आ रहा हूँ tips formula मैंने आपको बताया तो मतलब हैरे एक एंगल से है उसकी चर्चा हो रही है अपनी classes की अपनी जो है units की अपनी जो गोल की तो आप है वीडियो को है देखते रही है regular basis बे देखिए आनन्द कि अपने दोस्तों के साथ में share कर सकते हैं कि वो भी इनका अनन्द ले सकते हैं वो भी आपका धन्यवाद करेंगी कि आपने आपने फ्रेंट्स को एक अच्छे platform पे लाखे छोड़ा है जहां निशुल्क रूप से बहतर सिक्स आपको है मिलेगी तो साथ ही विदा लेते है मिलते हैं next class के साथ में next class रहेगी अपने रेटर की ही समन्द दित रहेगी डेटिकेट रहेगी रीटर का जोमने भुगोली यगदान मिलता है उससके संदरब में और कल की किलास में अपना confisc चांबियो किया जो योगदान मिलता वो भी कापी वीश्थित है तो चलो साथ भी वीदा लेखते हैं मिलते हैं नेक्स क्लास से थाथ में तब तक की धनिवाद बाए